नमस्कार दोस्तों, कपिल सिब्बल साहब ने अब एक नया काम शुरू किया है। आप सब जानते ही हैं कि कपिल सिब्बल कभी कांग्रेस के सीनियर लीडर रहे हैं और राज्यसभा के सांसद रहे हैं, केंद्र में मंत्री रहे हैं मनमोहन सिंह की सरकार में। लेकिन इस समय जो उनकी पहचान है वो एक तरीके से निर्दलीय राज्यसभा सांसद के रूप में है। हालाँकि समाजवादी पार्टी के कोटे से वो राज्यसभा सांसद बने थे, लेकिन उन्होंने एक तरीके से देखा जाए तो समाजवादी पार्टी को ज्वाइन नहीं किया था और ना ही कांग्रेस को उन्होंने ऑफिशियली छोड़ा था। और वो उस ग्रुप 23 का हिस्सा थे जिन लोगों ने कांग्रेस के इंटरनल रिफॉर्म्स के लिए चिट्ठी लिखी थी सोनिया गांधी को। अब कपिल सिब्बल जो है काफी समय से सुर्खियों में नहीं है। कपिल सिब्बल के बारे में ज़्यादा खबरें नहीं आ रही थी, लेकिन मैं देख रहा हूं कि पिछले 2-3 दिनों से वो मीडिया हाउसेज को इंटरव्यू दे रहे हैं, टीवी चैनल्स को इंटरव्यू दे रहे हैं, एनडीटीवी को दिया, इंडियन एक्सप्रेस को दिया, कई जगह उनके इंटरव्यू छपे हैं। और अभी 2-3 दिन पहले उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस अपने घर पर आयोजित की दिल्ली में, और वहां पर यह बताया सबको कि हम एक वेबसाइट launch कर रहे हैं और उस वेबसाइट का नाम है इंसाफ के सिपाही, इंसाफ के sipahi dot co dot com उसका नाम बताया उन्होंने। वैसे मैंने उसे सर्च करने की कोशिश की, लेकिन अभी तक वो वेबसाइट बनी तो है नहीं, पता नहीं कब बनेगी। लेकिन कपिल सिब्बल का एकदम से एक्टिव हो जाना कुछ सवाल खड़े करता है। क्या कपिल सिब्बल साहब, जो सुप्रीम कोर्ट में एक सीनियर लॉयर भी हैं, आजकल दुकान मंदी चल रही है शायद, ज़्यादातर क्लाइंट्स मिल नहीं रहे हैं, मुकदमे, पॉलिटिकल मुकदमे लड़ने के लिए अभिषेक मनु सिंघवी ये सब लोग जाने जाते हैं, पी चिदम्बरम ये सब मुकदमे लड़ते हैं सुप्रीम कोर्ट में। आजकल लगता है कि कुछ मुकदमे भी नहीं मिल रहे हैं। और अखिलेश यादव, जिनकी पार्टी के कोटे से ये राज्यसभा के सदस्य बने हैं, अखिलेश यादव पर भी कोई सरकारी मुकदमा नहीं चल रहा है, कोई ईडी सीबीआई का मामला नहीं चल रहा है। हालांकि आय से अधिक संपत्ति रखने का मामला उनके परिवार के खिलाफ भी बना हुआ है, लेकिन उसमें कोई जांच आगे बढ़ती हुई नजर नहीं आ रही है।
फिलहाल कपिल सिब्बल पर आते हैं। कपिल सिब्बल साहब ने जो अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की घर पर, उन्होंने जाहिर सी बात है यही कहने की कोशिश की कि मोदी सरकार लोकतंत्र की हत्या कर रही है, डेमोक्रेसी की हत्या हो रही है और जितनी भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, संवैधानिक संस्थाएं हैं हमारी, उन सबको खतरे में डाल दिया गया है, उनका अस्तित्व खतरे में पड़ रहा है। इस तरह की बातें उन्होंने जो है कही उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में, जैसा कि वो अक्सर कहते ही रहते हैं, विरोधी दलों के सभी नेता उसी तरह की बातें कहते रहते हैं। और अब उन्होंने ये कहा कि हम जो ये वेबसाइट बना रहे हैं, इस वेबसाइट पे सब लोग जाकर रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। इसमें जो लॉयर्स हैं, यानी कि वकील हैं, अधिवक्ता हैं, उन सबको प्रायोरिटी दी जाएगी। अभी तक ये समझ में नहीं आया कि ये वकीलों के लिए है या जो वादी हैं जिनके ऊपर मुकदमे चल रहे हैं, प्रतिवादी हैं, ये उन लोगों के लिए है। ये बहुत बड़ा सवाल है, लेकिन कोई बात नहीं। कपिल सिब्बल हैं, इतने बड़े लॉयर हैं, तो उनकी बातें सब ध्यान से सुनते हैं और सब लोगों ने ध्यान से सुनी भी। अभी तक वेबसाइट बनी नहीं है, पता नहीं कब बनेगी। मैंने तो खूब सर्च किया उसको, मुझे तो मिली नहीं, आपको मिले तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिख के मुझे बताइए। अब मुझे लग रहा है कि कपिल सिब्बल साहब ने एक प्लान बनाया है कि जितने भी बड़े बड़े राजनीतिक मुकदमे हैं या बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्हें लग रहा है कि नरेंद्र मोदी की रिजीम में, नरेंद्र मोदी के कार्यकाल में उनका शोषण हो रहा है, उनको परेशान किया जा रहा है, चाहे वो नेता हों, अधिकारी हों, ब्यूरोक्रेट्स हों, बहुत सारे लोग हैं ऐसे जिनके काम धंधे पानी बंद हो गए हैं, वो सब मुकदमे लड़ना चाहते हैं। और मुझे लगता है कि उन सब के लिए एक वकीलों का पूल बनाने का अभियान ये कपिल सिब्बल साहब ने शुरू किया है कि उनको यहाँ पर जो Legal एड है वो हम यहाँ पर देंगे और इसके बहाने सबको क्लाइंट्स भी मिल जाएंगे। अब इस तरह के जितने भी लोग होते हैं जिन पर इस तरह के मुकदमे चल रहे हैं, बहुत सारे अधिकारी भी फंसे हुए हैं, बहुत सारे ब्यूरोक्रेट्स फंसे हुए हैं इन मामलों में, उन सबको इस तरह के Legal advice देने के लिए अगर एक जगह से एक पूल मिल जाता है और वो भी कंसेशनल रेट पर अगर मिल जाता है तो उसमें दिक्कत ही क्या है। एक प्लान नज़र आ रहा है कि वो इस तरह की केस कर रहे हैं। दूसरी ओर उन्होंने कपिल सिब्बल साहब का एक इंटरव्यू मैं एनडीटीवी पर देख रहा था। एनडीटीवी पर संकेत उपाध्याय के साथ वो बात कर रहे थे और अभी जो लालू प्रसाद यादव की फैमिली पर जो सीबीआई की रेड हुई है तो उसमें उनका बड़ा सिंपैथेटिक बयान आया। उन्होंने ये कहा कि साहब मुझे लालू प्रसाद यादव पर बड़ी दया आ रही है, वो इतने बीमार हैं, किडनी ट्रांसप्लांट कराई है उन्होंने, सिंगापुर में जो रोहिणी उनकी बेटी रहती है उसने अपनी एक किडनी इनको दी है और उसके बाद अभी हाल ही में लौटकर वो भारत आए हैं। तो कपिल सिब्बल साहब का बहुत बड़ा लॉजिक सुनिए। कपिल सिब्बल साहब का ये कहना था कि लालू जी बीमार हैं, उनके घर पर आप सीबीआई की रेड करा रहे हैं, ऐसे आदमी को आप जेल भेजना चाहते हैं जो ज़िंदगी और मौत की लड़ाई लड़ रहा है। इस तरह के लॉजिक एक वकील दे, ये कुछ समझ से बाहर है। अगर आपने अपराध किया है, अगर आपने कोई गैर कानूनी काम किया है, आपके ऊपर अगर कोई मामला चल रहा है तो आपको उसे फेस करना होगा, आपको कोर्ट कचहरी के चक्कर काटने होंगे। अब ये तो एक्सक्यूज नहीं दिया जा सकता कि वो बीमार हैं इसलिए उन पर रेड न डाली जाए। ये किस तरह की वकालत कर रहे हैं कपिल सिब्बल साहब लालू प्रसाद यादव की? और लालू प्रसाद यादव के साथ चारा घोटाले के जितने भी मामले थे वो तो सब कांग्रेस की सरकारों के समय में ही खुले, उसी तरह उसी समय से जांच चल रही है। नरेंद्र मोदी के सरकार के कार्यकाल में तो एक आईआरसीटीसी वाला जो घोटाला है वही नया आया है। पुराने घोटालों में तो सब जो जेल गए थे उनकी तो जांच पहले से ही चल रही थी। नरेंद्र मोदी ने जो ये नया मुकदमा चल रहा है इन पे आईआरसीटीसी घोटाले वाला और इनकी जिसे कहते हैं कि वो नौकरी के बदले ज़मीन लेने वाला मामला, यही ज़रूर कुछ नए मामले हैं। और इन्हीं मामलों में लालू प्रसाद यादव और उनकी फैमिली को 15 मार्च को पेश भी होना है सीबीआई के सामने। तो ये सारा माहौल एक बनता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन कपिल सिब्बल जो फिलहाल हैं, मुझे याद है कि उन्हें ये याद दिलाना बहुत ज़रूरी है कि लालू प्रसाद यादव को बचाने के लिए, उनका साथ लेने के लिए राहुल गांधी ने उस समय एक अध्यादेश को फाड़कर किस तरह से फेंक दिया था, उन्हें ये भी याद रखना चाहिए। लेकिन खैर कोई बात नहीं, वो अब बदल गए हैं, अब उनकी पार्टी बदल गई है, अब उनकी सोच बदल गई है और अल्टीमेटली अब कपिल सिब्बल साहब को ये बात भी रियलाइज होने लगी है कि धंधा सबसे पहले है। जब तक वकालत चलती रहेगी, जब तक सारी चीज़ें चलती रहेंगी। और अखिलेश यादव जैसे लोगों ने अगर आपको राज्यसभा में भिजवाया है तो उसकी एक सबसे प्रमुख वजह यह भी है कि आप सुप्रीम कोर्ट के एक सीनियर लॉयर हैं और उसका सब लोग सम्मान करते हैं। सबको लगता है कि यार कभी ना कभी इनकी जरूरत पड़ सकती है। मेरे याद है कि कपिल सिब्बल साहब ने एक मकान लिया था, अब तो पता नहीं उनके पास वो है या नहीं, लुटियंस जोन में दिल्ली में ही, और उस मकान की जो किराया था 16 लाख रुपए पर मंथ था। अब आप समझ लीजिए कि 16 लाख रुपए पर मंथ का किराया देने वाला जो शख्स है वो कितने बड़े मकान में रहता होगा और उसकी सोर्स ऑफ इनकम कितनी होगी। तो मुकदमे तो लड़ने ही होंगे, ये तो सुप्रीम कोर्ट के ऐसे लॉयर हैं जो एक एक सुनवाई के पंद्रह पंद्रह बीस बीस लाख रुपए लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट का ये हाल है कि सुप्रीम कोर्ट में अगर आपको एक सुनवाई लगवानी है तो आपको दस दस पंद्रह पंद्रह लाख रुपए खर्च करने पड़ेंगे। आपको ध्यान होगा कि हमने एक वीडियो बनाया था उत्तर प्रदेश के एक दरोगाओं के बारे में कि दरोगाओं को तैनाती नहीं मिल रही थी, उनकी ट्रेनिंग वगैरह कंप्लीट हो गई थी। मेरे ख्याल में दो साल पहले वो वीडियो मैंने बनाया था और उन सब लोगों से हमने इंटरव्यू किया था। खैर अब तो सबको नौकरी मिल गई है, सब लोग पोस्टिंग पर चले गए हैं। उन सब लड़कों ने बताया था कि साहब हम अपने घर से दो दो तीन तीन हजार रुपये इकट्ठे करके उसके दो दो तीन तीन हज़ार रुपए इकट्ठे करके हम सुप्रीम कोर्ट में हियरिंग लगवाते हैं और एक बार में जज साहब बैठते हैं और कहते हैं कि नेक्स्ट नेक्स्ट डेट, और इसी बात के अभिषेक मनु सिंघवी दस पंद्रह लाख रुपए ले लेते हैं। उन सब लोगों ने कहा था कि हम सब लोग बिकने के कगार पर आ गए हैं। हमने कई बार सुप्रीम कोर्ट में हियरिंग लगवाई है कि साहब हमारे मामले की सुनवाई कर लो, तब एक एक सुनवाई के लिए हमें दस दस पंद्रह लाख रुपए वकीलों को देने पड़ते थे। तो ये हाल है सुप्रीम कोर्ट का। अब मुझे लगता है कि अपने कपिल सिब्बल साहब ने प्लान बनाया है कि अपने साथ साथ कुछ वकीलों को और भी जोड़ा जाए, क्योंकि सारे मुकदमे तो ये लड़ नहीं सकते। तो अब मुझे लगता है कि इन्होंने पॉलिटिकल लोग और जो भ्रष्ट ब्यूरोक्रेट्स हैं उन सब लोगों को बचाने के लिए ये इंसाफ के सिपाही नाम की वेबसाइट बनाई है, वरना मुझे नहीं लगता कि यहाँ किसी के साथ बेइंसाफी हो रही है। लालू प्रसाद यादव की अगर यहाँ सीबीआई रेड डाल रही है तो इसका मतलब सीधा सा यही है कि आप पर मुकदमा चल रहा है और आपको उस मुकदमे को फेस करना है। देखते हैं कपिल सिब्बल साहब की ये नई जो रवायत है, उनकी जो नई कोशिशें हैं, ये कितनी कामयाब होती हैं। आप हमारे साथ जुड़े रहिए और इस खूबसूरत लोकेशन के लिए अपना कमेंट जरूर लिखिए कि आपको ये लोकेशन कैसी लगी। अगले वीडियो में फिर मुलाकात होती है आपसे। नमस्कार।
नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रवीना टंडन और आप देख रहे हैं हर्ष की बात। हर्ष जी एक बहुत ही सीनियर और बहुत ही समझदार जर्नलिस्ट हैं एंड uh, मेरे मित्र भी हैं। तो बहुत खुशी है मुझे आपको बताने के लिए कि उनका ये जो यूट्यूब चैनल है uh, बहुत ही कामयाब है और उसके लिए मैं उनको बहुत मुबारकबाद देना चाहती हूँ। एंड uh, एक चीज़ ज़रूर कहूँगी उनके लिए कि वो बहुत एक अच्छे इंसान भी हैं। इंसान होना बहुत ज़रूरी है लाइफ में क्योंकि वो अपने आप अपनी लिखावट में आ जाता है। तो बहुत ही कम ऐसे हमारे होनहार जर्नलिस्ट रह गए हैं हमारी इंडस्ट्री में जो सोच कर और समझदारी के साथ रिस्पॉन्सिबिलिटी और ज़िम्मेदारी के साथ आर्टिकल्स लिखते हैं। सो कॉन्ग्रेचुलेशंस हर्ष जी एंड आप लोग ज़रूर देखिए, लाइक कीजिए हर्ष की बात।